हेलो बच्चों तो मात्रा चिन्ह में आगे बढ़ते हुए हम आज पढ़ेंगे री की मात्रा, ठीक है? तो जो हम पढ़ चुके हैं आ की मात्रा, ई की मात्रा, ई की मात्रा, उ की मात्रा, उ की मात्रा हम सीख चुके हैं, ठीक है? तो जो वर्ण होते हैं वर्णमाला में जो मात्रा चिन्ह है वो स्वर वर्ण के हिसाब से हम मात्रा उसमें लगते हैं। तो स्वर वर्ण है अ से औ तक, अ से औ तक स्वर वर्ण होते हैं और इन वर्णों के मात्रा चिन्ह होते हैं। तो हमने अब तक सीखा, अब तक हमने सीखा आ की मात्रा हम सीख चुके, आ की मात्रा हम सीख चुके जो कि एक लकीर है, ठीक है, एक लकीर है। ई की मात्रा हम सीख चुके, छोटी की मात्रा ये ये है, ठीक है, और बड़ी की मात्रा हम सीख चुके और ये है बड़ी की मात्रा। ऊ की मात्रा हम सीख चुके हैं ऐसे, और ऊ की मात्रा भी हम सीख चुके हैं, ठीक है। तो वर्णमाला में कौन कौन से अक्षर है बताइए। आ का जो, अ का जो है ये मात्रा चिन्ह इसमें नहीं है। आ से शुरू होती है, आ, छोटी ई, बड़ी ई, उ, उ, उसके बाद आता है री, ठीक है। ये जो री अक्षर की जो मात्रा चिन्ह है ये इस प्रकार है। तो आज हम री की मात्रा वाले शब्द पढ़ना और लिखना सीखेंगे। तो देखिए ये जो आपका जो पेज नंबर देखिए यहाँ पे है पेज नंबर सिक्सटी टू। तो सिक्सटी टू पेज पे आइए और देखिए यहाँ पे अक्षर पे मात्रा कैसे जोड़ते हैं। देखिए यहाँ पे है म में आ, म में री की मात्रा जुड़कर क्या हुआ है, ठीक है। व में जुड़ा है, क में जुड़ा है, तो हम भी जोड़ेंगे इसको। देखिए ये जो म है इसमें हम री की मात्रा चिन्ह जोड़ेंगे, तो इसको हम कैसे लिखेंगे। म में री की मात्रा जोड़ेंगे ऐसे, ये जो लकीर है इसमें से हम मात्रा जोड़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे इसको हम, मृ, ठीक है। उसके बाद दूसरा अक्षर है व, व में हम री की मात्रा चिन्ह जोड़ेंगे और कैसे पढ़ेंगे, व्री, व्री, ठीक है, व्री। उसके बाद क में जोड़ेंगे, क में जोड़ेंगे री की मात्रा चिन्ह और ये बन गया इस जो लकीर के है उसके ठीक नीचे हम मात्रा लगाएँगे और पढ़ेंगे क्री, ठीक है। अब इन अक्षरों में तो हमने तो लगा लिया, अब कुछ शब्द भी लिखेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है कृपाण। ये जो मात्रा है उसको लगने से हम कैसे पढ़ेंगे? क्री पढ़ेंगे, ठीक है। कृपाण मतलब तलवार, मृग मतलब हिरण और वृक्ष मतलब पेड़, कृषक मतलब किसान, ठीक है। तो हम भी इन शब्दों को लिखेंगे। देखिए हम भी लिखेंगे क में री की मात्रा क्री, प में आ की मात्रा पा और ये ण, कृपाण मतलब तलवार। व में जोड़ेंगे व्री और ये क्ष, वृक्ष मतलब पेड़। मृग, म में री की मात्रा मृ और ये ग्र, ग, मृग। म में री की मात्रा मृ और ये ग, मृग मतलब हिरन। और और एक शब्द है कृषक। क में री की मात्रा क्री, स, क, कृषक मतलब किसान, ठीक है। तो ऐसे भी हम ये जो री की मात्रा जोड़ेंगे और उसको हम पढ़ पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपके लिए एक काम है कि पेज सिक्सटी टू में जितने भी शब्द हैं, यहाँ पे देखिए ऋषि है, हृदय है, मृग है, कृपा है, कृषि, नृप, मृदंग, घृणा, इन शब्दों को आपको पढ़ना है और साथ ही इधर लिखना भी है। और कॉपी में भी ये जो पेपर है फाइल में उस पर भी आपको लिखना है पेज नंबर सिक्सटी टू, ठीक है। तो इन मात्राओं को आप अच्छे से सीख लीजिए, उसके बाद ही हम आगे अच्छे से विषय को पढ़ पाएंगे, ठीक है। तो मात्रा सीखिए और ये आज आज के लिए काम है आपकी री की मात्रा, इसको आप लिखना और पढ़ना सीखिए, ठीक है। Thank you.